कि आई और मी के बीच के फर्क को कैसे समझें। मैं एक एक करके समझाता हूं। सबसे पहले जो गलत हमने सुना है पहले उसको देखिए। कुछ लोग ये कहते हैं कि जब आई को हम सेंटेंस में पीछे लेके जाते हैं तो बदलकर वो मी हो जाता है, जो कि बिल्कुल गलत लिखा है बेटा। मैं ऐसे कुछ सेंटेंस आपके सामने अभी लिखता हूं जिनमें आई पीछे लिखा जाएगा पर वो आई ही लिखा जाएगा, मी तो लिखा जा ही नहीं सकता। तो ये बिल्कुल गलत सोचते हैं हम कि अगर उसको पीछे ले गए तो उसको मी हो जाएगा। अब इस पीछे का मतलब समझते हैं बेटा। ये बात तो है, एक वर्ड तो है पीछे, तो उस पीछे का मतलब क्या, चलो समझ के देखते हैं। देखिए बेटा, आपने बचपन से स्कूल में सुना है कि कुछ वर्ब्स होती हैं जिन्हें english में हम पढ़ते हैं। वर्ब्स की फॉर्म भी होती हैं, आना जाना, खाना पीना, उठना बैठना, देखना। इन वर्ब्स के साथ एक कंसेप्ट आता है। जैसे एक छोटा सा एग्जांपल देखिए सर, मान लो पढ़ाने की english होती है टीच। आप मुझे पढ़ाते हैं तो यू टीच। अब देखिए, अब वर्ब के पहले यू को देख के पता चल रहा है कि हम बात किसकी कर रहे हैं, हम यू की बात कर रहे हैं। तो यानी कि जो वर्ब होता है, हमारा काम होता है, उस वर्ब के पहले जो व्यक्ति आता है इससे यह पता चलता है कि बात किसके बारे में चल रही है। तो आपकी बात चल रही है सर। अब पढ़ाते आप हैं तो किसी को तो पढ़ाते ही होंगे, वो कोई तो होगा ना जिसको आप पढ़ाते होंगे। एवरीबॉडी यस नो। पर यहां तो नहीं लिखा, यहां तो नहीं पता कि वो कौन है जिसको आप, हाँ पूरा करिए ना सर, जिसको आप पढ़ाते हैं। ये तो यहां पे दे तो हम दिखा भी सकते हैं। अब देखिए मैं लिखा के आता हूं। जैसे आप पढ़ाते पर किसे पढ़ाते हैं, अब आप पढ़ाते मुझे। अब मैं अपने लिए english में दो वर्ड लिख सकता था, आई और मी। अब गौर से देखिए बेटा, वर्ब के पहले जो व्यक्ति आता है इससे यह पता चलता है बात किसके बारे में चल रही है, और वर्ब के बाद जो व्यक्ति जाता है उससे यह पता चलता है कि वो काम किसके साथ हुआ। जैसे इसमें यू पढ़ के पता चल रहा है कि पढ़ाने वाला कौन है, यस नो श्योर सब एवरीबॉडी यस नो। पर अगर टीच के बाद आई को लिखते हैं तो पता चलता है कि पढ़ाने वाला काम किसके साथ होता है। एवरीवन दैट्स गुड बेटा। अच्छा देखो, जो वर्ब के बाद आ रहा है उसके साथ ये काम हो रहा है, तो ध्यान रखना बेटा, वर्ब के बाद जिसके साथ वो काम होता है उसे english में वर्ब का ऑब्जेक्ट कहते हैं। ये सब्जेक्ट होता है। तो आज से आप कभी भी ये नहीं बोलेंगे कि आई को अगर हम पीछे लिख दे तो नहीं नहीं नहीं, पीछे नहीं। अगर हम कभी भी आई को किसी वर्ब के ऑब्जेक्ट में रख दें, आप आई को किसी वर्ब के ऑब्जेक्ट में लगा दें, तो ऑब्जेक्ट में रखोगे तो ऑब्जेक्ट की तरीके से लिखा जाएगा, और ऑब्जेक्ट के तरीके को ही बेटा मी कहते हैं। क्योंकि आप ध्यान से देखेंगे, ये जो मैंने इधर लिखे हैं सारे के सारे, इनको हम english में कहते हैं सब्जेक्टिव केस। ये सब सब्जेक्टिव केस होते हैं। और जो मैंने इस तरफ लिखा है ये वाला, ये सारा का सारा english में होता है ऑब्जेक्टिव केस। तो बेटा जो ऑब्जेक्ट की जगह आ जाए, बेटा जो ऑब्जेक्ट की जगह आ जाए उसे ऑब्जेक्टिव केस, और जो सब्जेक्ट की जगह आ जाए उसे सब्जेक्टिव केस कहते हैं। और ऑब्जेक्टिव केस का मतलब होता है किसी चीज के ऑब्जेक्ट में लगाना, और ऑब्जेक्ट किसका होता है? किसी किसी वर्ब का, उसका ऑब्जेक्ट होता है। तो यहां पर देखिए एक बार सेंटेंस फिर से देखा है, तो यू टीच, हाँ जी, मी, ये बात आपको पहले से आती है, मैं तो बस कंफर्म करके कह रहा हूं कि आप आगे से कभी किसी व्यक्ति को ये गलत मत बोलना कि आई को पीछे ले जाओगे तो मी हो जाएगा, बल्कि इसकी जगह आप ये बोलेंगे आगे से, अगर आई को हम किसी वर्ब के ऑब्जेक्ट में लेके जाएंगे तो फिर वो आई नहीं मी लिखा जाएगा। जैसे मैंने एक एक वर्ड बोले सर, प्लीज, बोले बेटा प्लीज टेल, आई या मी। एक और देखते, प्लीज हेल्प, क्या मदद करना कोई काम है? हाँ जी, तो मैंने बोला प्लीज हेल्प आई या मी। इट्स ग्रेट. तो यानी कि किसी भी वर्ब के बाद उसका क्या आता है, उसका ऑब्जेक्ट आता है। तो किसी वर्ब के ऑब्जेक्ट में जब कभी भी प्रोनाउन को लेके जाएंगे तो वो कैसे केस में आ जाएगा? ऑब्जेक्टिव केस में। ये बात समझ में आई? पर मैंने एक बात और आप लोगों को अब इसमें डेप्थ बताना, डेप्थ, ये देखो ये तो हो गया ऑब्जेक्टिव केस ऐसा। अब एक डेप्थ समझिए सर, यहां बोर्ड को हम साफ कर रहे हैं और यहां पे देखिए इसी के जस्ट सामने मैंने लिखा माई सेल्फ, मैं यहां पे लिखता हूं योर सेल्फ, योर सेल्व्स, वी के लिए लिखते हैं बेटा आर सेल्व्स, दे के लिए लिखते हैं बेटा देम सेल्व्स, ही के लिए लिखते हैं बेटा हिम सेल्फ, और शी के लिए लिखते हैं बेटा हर सेल्फ, इट के लिए लिखते हैं बेटा इट सेल्फ। ये जो मैंने पूछ पीछे लिखा टेबल में, ये पीछे लिखा, इसे english में बच्चों, इसे english में हम बोलते हैं रिफ्लेक्सिव, रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन। ये रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन होता है जो लिखा है ना पीछे आप देख रहे हो ये वाला। ऑनलाइन वाले बच्चों आप भी बड़े ध्यान से समझें, इसे हम क्या बोलते हैं english में? दैट्स गुड, रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन। अब सर सीखने वाली बात देखना, अब आपको ये तो पता है आई के लिए माई सेल्फ आता है, पर कई बार हमें ये नहीं पता होता माई सेल्फ लगता कब है। आइए आप लोगों को मैं थोड़ा सा इसमें समझाने की कोशिश करता हूं। मैंने इसको बताया भी है, एक बार फिर आप लोगों की थोड़ी सी नॉलेज बढ़ाता हूं इसके बारे में। अब सब बच्चे यहां पे जाएंगे सर, देखिए रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन के टेबल में आगे आते हैं। एक सेंटेंस देखिए बेटा, मैंने यहां पे बोला सर आई, और आई के बाद देखिए मैंने क्या बोला सर हर्ट, और हर्ट के बाद देखिए मैंने क्या लिखा माय, और माय के बाद लिखा मैंने पेरेंट्स। अब मेरी कुछ ऐसी बातें जो मेरे पेरेंट्स को पसंद नहीं आती, पर मैं मानता ही नहीं। मैं हमेशा क्या करता हूं, वो बातें बोल ही देता हूं, ऐसे काम कर ही देता हूं जो मेरे पेरेंट्स को बिल्कुल मतलब उनको बहुत बुरी फीलिंग देते हैं। और ये बात मुझे पता है कि मेरी गलत बात है। तो मैं आपके सामने देखो क्या कर रहा हूं, आई हर्ट माय पेरेंट्स, मैं अपने पेरेंट्स को दुख पहुंचाता हूं, दुख पहुंचाता हूं मतलब ऐसा मैं करता हूं। अब देखिए यहां पर ध्यान से देखो सेंटेंस को, आई हर्ट माय पेरेंट्स, एक नया सेंटेंस देखिए। अब अगला देखें, आई नेवर हर्ट मी। अब देखिए हमने क्या सीखा था बेटा, अब अब वो लाइन लिंक करने वाली बात आ गई। यहां पर ध्यान से देखा जाए, हर्ट के बाद, यहां हर्ट के बाद उस व्यक्ति को आप देख पा रहे हैं जिस व्यक्ति को हम हर्ट कर रहे हैं। यहां हर्ट के बाद हम उस व्यक्ति को देख पा रहे हैं जिसको हम हर्ट कर रहे हैं। पर नीचे की तरफ आओ, क्या यहां पे हर्ट के बाद हम उस व्यक्ति को लिख पा रहे हैं जिसको हम हर्ट कर रहे हैं? लिख पा रहे हैं यहां पर? क्यों सर? देखिए यहां पे हर्ट कौन हो रहा है और यहां हर्ट कौन हो रहा है? अच्छा देखो यहां पे हर्ट कौन कर रहा है? आए, ठीक तो है। यहां हर्ट कौन कर रहा है और हो कौन रहे हैं? और यहां पे नीचे आओ, यहां पे हर्ट कौन कर रहा है और हो कौन रहा है? खुद। यानी कि मैं कह रहा हूं मैं खुद को कभी भी हर्ट नहीं करता। अब ध्यान से देखें, यहां पे हर्ट करने वाला व्यक्ति कोई और है और हर्ट होने वाले व्यक्ति कोई और है। इस सेंटेंस में देखिए, हर्ट ना करने वाली बात में कौन? मैं, और किसको हर्ट नहीं? खुद को। अब देखो, जो व्यक्ति वर्ब के सब्जेक्ट में है वही व्यक्ति वर्ब के ऑब्जेक्ट में भी है। और जब बेटा वर्ब का सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट सेम होता है तो वहां पे रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन लगता है। शौर्य समझ में आई मैंने क्या बात बोली? सब बच्चे ध्यान से सुनो बेटा। जब मैंने क्या बोला, अगर सेंटेंस में वर्ब का सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट सेम होता है तो ऐसी कंडीशन में हम रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन का प्रयोग करते हैं।
यस, तो ये गलत लिखा है। सही सेंटेंस बनेगा आई नेवर हर्ट माई सेल्फ, मैं कभी खुद को हर्ट नहीं करता। एक छोटा सा सेंटेंस देखिए, फिर से लिखता हूं, यहां देखना, आई, आई के बाद लव, लव के बाद माई, माई के बाद parents, I love my parents. एक सेंटेंस और देखिए, आई, आई के बाद लव, लव के बाद मी। अब दोनों सेंटेंस को फील करना sir. I love my parents, I love me, I love my parents, I love me. क्या उसमें फील कर पा रहे हैं? एक फील देखिए ये करना था, यहां पर ध्यान से देखिए, प्यार करने वाला मैं हूं और करता किसको हूं? अपने पेरेंट्स को। नहीं ध्यान दिया सब बच्चों ने, एक बार फिर से सुनिए, यहां पे प्यार कौन करता है और करता किसको हूं? तो ये देखो वर्ब का सब्जेक्ट कोई और है ना, और वर्ब का ऑब्जेक्ट कोई और है। अच्छा देखो ये क्या था, प्यार करना कौन करता है, किसको? तो यहां पे जो व्यक्ति प्यार करता है और जिसको प्यार करता है, क्या वो दोनों सेम है क्या? तो मैं क्या करूं, मैं अपने आप को प्यार करता हूं, मैं खुद को प्यार करता हूं। और ध्यान देना, जब वर्ब का सब्जेक्ट, बेटा वर्ब का सब्जेक्ट और सेम हो तो फिर कभी भी, कभी भी कौन सा केस नहीं आता, ऑब्जेक्टिव केस नहीं आता। फिर कौन सा केस आता है, रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन। तो आई का रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन क्या हो गया, माई सेल्फ। सो आप क्यों क्या बोला मैंने, आई लव माई सेल्फ, मैं खुद को प्यार करता हूं। तो देखो वर्ब के ऑब्जेक्ट में या तो फिर आएगा ऑब्जेक्टिव केस या फिर वर्ब के ऑब्जेक्ट में आएगा रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन। पता कैसे चलेगा? अगर वर्ब का ऑब्जेक्ट सब्जेक्ट सेम हो तो क्या लगेगा, फिर सेल्फ वाला वर्ड लगेगा अगर वो सेम है तो। कोई और हो तो फिर सिंपल ऑब्जेक्टिव केस लगेगा। क्या शानदार नॉलेज बनी इसकी।